आप में से बहुत सारे लोगों के मन में ये सवाल तो उठता होगा कि शुद्ध हिंदी कैसे बोलें और शुद्ध हिंदी कैसे लिखें, और अक्सर आप इसके लिए कोशिश भी करते होंगे, लेकिन यह कोई जादू की छड़ी जैसी बात तो है नहीं कि कोई छड़ी घुमाई और आपको शुद्ध हिंदी बोलना और लिखना आ गया। हम अगले कुछ वीडियोस में एक एक करके सही हिंदी कैसे बोलें और सही हिंदी कैसे लिखें, इसके कुछ जो मूलभूत सिद्धांत हैं और इससे जो संबंधित जो मूलभूत बातें हैं उन बातों पे चर्चा करेंगे। अक्सर आप देखते होंगे कि हम कहते हैं खिलौना टूट गया और हम ही कहते हैं कि कुर्सी टूट गई, कहते हैं ना। राम ने कहानी पढ़ी, राम ने उपन्यास पढ़ा, राम तो वही है, है ना। उपन्यास पढ़ा और कहानी पढ़ी, खिलौना टूट गया और कुर्सी टूट गई। मैंने पत्र लिखा, मैंने चिट्ठी लिखी। अब आप देखें कि हिंदी में जितने भी शब्द हैं उन शब्दों का अपना अपना एक लिंग है और इसी का प्रभाव क्रिया और विशेषण पे पड़ता है। ऐसे में यह भूल बहुत स्वाभाविक हो जाती है छात्रों से या लोगों से कि वह गलत लिंग निर्णय की वजह से गलत हिंदी बोलते हैं। सबसे अधिक गलत या अशुद्ध हिंदी बोलने और लिखने के संबंध में जो एक महत्वपूर्ण मुद्दा है वह मुद्दा है शब्दों का लिंग ज्ञान कैसे करें, कैसे पहचानें कि यह शब्द स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है। अब बहुत लोगों को आपने कहते हुए सुना होगा भूख लगा है, जबकि सही सही वाक्य क्या होगा, भूख लगी है। नींद आ रहा है, जबकि सही वाक्य क्या होगा, नींद आ रही है, क्योंकि नींद भी स्त्रीलिंग है और भूख भी स्त्रीलिंग है। तो अगर हम इस तरह की गलतियां करते हैं तो स्वाभाविक सी बात है न तो हम अच्छी हिंदी लिख पाएंगे न अच्छी हिंदी बोल पाएंगे। अच्छी हिंदी लिखने और अच्छी हिंदी बोलने की दिशा में जो सबसे प्रभावी कदम है वह प्रभावी कदम है सही लिंग निर्णय कर पाना। और अगर आप सही लिंग निर्णय कर पाते हैं तो आप अच्छी हिंदी लिख सकते हैं और अच्छी हिंदी बोल भी सकते हैं। आई बात समझ में? इसके साथ साथ अच्छा वाक्य कैसे बनाना, विभक्ति चिन्हों का सही प्रयोग कैसे करना, सही शब्दों का प्रयोग कैसे करना, एक एक शब्द के बहुत सारे पर्यायवाची हैं, तो सही शब्द कैसे प्रयोग किए जाएं, सही वाक्य कैसे बनाए जाएं, विभक्ति चिन्हों का सही प्रयोग कैसे किया जाए, इन सभी विषयों को एक एक करके हम आगे की क्लासेस में पढ़ेंगे। और एक पूरा वीडियो सीरीज होगा हमारी क्लास का, चार से पांच वीडियोस होंगे, अधिकतम छह वीडियोस हो सकते हैं, और उसमें आधे आधे घंटे की क्लास में आप छह वीडियो देखने के बाद बात की पूरी संभावना है कि आप अच्छी हिंदी बोलने और अच्छी हिंदी लिखने की दिशा में एक मजबूत कदम उठा सकेंगे। आज सबसे पहले हम लोग शुरुआत करेंगे शब्दों के लिंग कैसे जानें, शब्दों का लिंग कैसे हम पहचानें, ताकि उस हिसाब से हम वाक्य प्रयोग कर सकें। आई बात समझ में? लिंग किसे कहते हैं आप सब जानते हैं। लिंग का शाब्दिक अर्थ होता है चिन्ह अथवा प्रतीक। संज्ञा के जिस रूप से उसकी पुरुष जाति या स्त्री जाति का बोध होता है उसे हम लिंग कहते हैं। जैसे कि कुर्सी, कुर्सी टूट गई तो कुर्सी क्या है? स्त्रीलिंग है, ठीक है। और देखें इसका असर क्या हुआ, क्रिया जो है वह भी स्त्रीलिंग हो रही है कि नहीं हो रही है? टूट गई और खिलौना टूट गया। आई बात समझ में? खिलौना पुल्लिंग है और कुर्सी क्या है? स्त्रीलिंग है। तो यहां तो हम जान रहे हैं कि कुर्सी स्त्रीलिंग है और खिलौना पुल्लिंग है, लेकिन कितने सारे असंख्य असंख्य अनगिनत शब्द हैं। ऐसे में प्रत्येक शब्द का लिंग जान पाना या याद कर पाना थोड़ा मुश्किल काम है। इसलिए हम उन कुछ नियमों को जानेंगे, उन शर्तों को जानेंगे, जिन शर्तों को जानने के बाद हम शब्दों के लिंग निर्णय तय करने में सुविधा प्राप्त कर सकेंगे और अच्छी हिंदी बोलने और अच्छी हिंदी लिखने की दिशा में हम एक मजबूत कदम रख सकेंगे। आई बात समझ में? सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि पुल्लिंग शब्दों की पहचान कैसे करें, उसके कुछ नियम हैं, एक एक करके उन नियमों पे मैं आपके साथ चर्चा करूंगा। ठीक है बच्चे? पुल्लिंग को पहचानने की दिशा में एक जो सबसे प्रभावी नियम है वह है कि जिन शब्दों के अंत में अ और आ आते हों वे शब्द प्रायः पुल्लिंग होते हैं। प्रायः पुल्लिंग मैं इसलिए कह रहा हूं कि अपवाद की संभावना हर जगह बनी होती है। आई बात समझ में? अ का अर्थ है अकारांत शब्द, जिन शब्दों का अंत अंत में अ से होता है, और आ का मतलब है आकारांत वाले शब्द जिनका समापन अंत में आ से होता है। जैसे कि उदाहरण आम, आम एक शब्द है, इसके अंत में क्या है? म के अंत में क्या है? अकारांत है, पुल्लिंग होगा। ठीक है। विद्यालय, ऐसे ही बहुत सारे शब्द आप देखें जिनके अंत में अ आता हो। स्कूल, ल है ना, तो ल के अंत में क्या है? अ है। य के अंत में क्या है? अ है। म के अंत में क्या है? आगे बात समझ में? समाज, जीवन, देश, इन सब शब्दों के अंत में आप अगर देखेंगे तो क्या है? अकारांत समाप्त हो रहे हैं। इस तरह के शब्द, अपवाद को छोड़कर, अभी मैं आपको अपवाद भी बताऊंगा, इस तरह के शब्द जब भी आपके सामने आए तो इस बात की अधिकतर संभावना है कि ये शब्द प्रायः क्या होंगे? पुल्लिंग होंगे। उसी प्रकार आकारांत शब्द जैसे घड़ा, ठीक है, हीरा, पराठा, खाते हैं ना दबा के, ठीक है, अंत में क्या है? आ है, आटा। आप देखेंगे ये स्त्रीलिंग पुल्लिंग में नहीं आएगा क्योंकि ये ये भो भो है, ठीक है, इसमें ना अ है ना इसमें आ है। आप यहाँ देख रहे हैं कि बहुत से ऐसे शब्द यहाँ लिखे गए हैं जो जो समाप्त हो रहे हैं औकारांत से या आकारांत से, और ये शब्द क्या है? पुल्लिंग है। लेकिन इसके अलावा कुछ अपवाद शब्द भी होते हैं जिनके अंत में औकारांत होता है या आकारांत होता है, इसके बावजूद भी वो क्या होते हैं? स्त्रीलिंग होते हैं। उन शब्दों पर भी हमें क्या करना चाहिए? ध्यान देना चाहिए। उदाहरण के लिए मैं कुछ शब्द यहाँ लिख देता हूँ। आप देख रहे हैं कि इन शब्दों के अंत में भी क्या है? औकारांत है, ठीक है। भूख अंत में अ है ना, नींद, याद, भीड़, बैठक इत्यादि और भी कुछ शब्द हैं। ये सब क्या है? स्त्रीलिंग है। आई बात समझ में? भूख लगा है नहीं, भूख लगी है। भीड़ आ रहा है कि भीड़ आ रही है? आ रही है। बैठक हो रहा है या बैठक हो रही है? बैठक हो रही है। तो आप देखें कि अपवाद स्वरूप भी बहुत से ऐसे शब्द हैं जिनके अंत में औकारांत है, लेकिन इसके बावजूद भी वो क्या है? स्त्रीलिंग है। ठीक उसी प्रकार आकारांत के भी शब्द हैं जो कि क्या है? स्त्रीलिंग है। जैसे कि सभा, प्रजा, जनता, सेवा। सेवा करना चाहिए कि सेवा करनी चाहिए? करनी चाहिए। जनता देख रही है या जनता देख रहा है? एक बहुत प्रसिद्ध कविता है ना दिनकर की, सिंहासन खाली करो कि जनता आती है। तो जनता आता है नहीं, जनता आती है। और हम कहते हैं ना कि ये जनता है, ये सब जानती है, कहते हैं ना। तो इस तरह से अपवाद स्वरूप ऐसे शब्द आपको मिलेंगे जिनके अंत में आकारांत या औकारांत होने के बावजूद भी ये कुछ शब्द हैं जो क्या है, स्त्रीलिंग में प्रयोग किए जाते हैं। इसलिए वाक्य बनाते समय या बोलते समय हमें बहुत सतर्क होकर सावधानी से शब्दों का प्रयोग करना चाहिए या वाक्य बनाना चाहिए। ठीक है प्यारे बच्चों, चलिए पुल्लिंग शब्दों की पहचान की दिशा में दूसरा सिद्धांत यह काम करता है कि पहाड़, दिन, महीना, ग्रह, समय, जल स्थलों आदि के नाम प्रायः क्या होते हैं? पुल्लिंग होते हैं। ठीक है, जैसे कि किसी भी पहाड़ का आप नाम ले लीजिए, वो सब क्या है? पुल्लिंग है। विंध्याचल पर्वत या हिमालय, ठीक है, हिमालय गा रहा है या हिमालय गा रही है? हिमालय गा रहा है, क्योंकि हिमालय क्या है? पुल्लिंग है। सोमवार आने वाला है या सोमवार आने वाली है? तो सोमवार क्या है? आने वाला है। मंगलवार बीतने वाला है, है कि नहीं है? उसी प्रकार जितना भी महीना है, ठीक है, ये महीने, ग्रह, ग्रह में एक अपवाद है। जितने भी ग्रह हैं उन ग्रहों में सिर्फ पृथ्वी एक अपवाद है। ठीक है, पृथ्वी भी एक ग्रह है ना, पृथ्वी का प्रयोग स्त्रीलिंग में किया जाता है। बाकी जितने भी ग्रह हैं, बुध है, शुक्र है, नेपच्यून है, प्लेटो है, ये सब क्या है? पुल्लिंग में। समय, समय पुल्लिंग है। समय सूचक शब्द जब भी आएगा या वाक्य में जब आप प्रयोग करेंगे तो पुल्लिंग में प्रयोग करेंगे। बारह बज रहा है, बारह बज रही है नहीं होगा। आप अगर कहते हैं बारह बज रही है या दस बज रही है तो यह वाक्य क्या होगा? हंसने की बात नहीं है, हंस लीजिए। अगर आप कहते हैं कि दस बज रही है या नौ <laughs> अरे मैं सच बोल रहा हूं, समय सूचक जितने भी शब्द हैं वो सारे पुल्लिंग होते हैं। जैसे कि नौ बज रहा है, दस बज रहा है, बारह बज रहा है, बारह बजने वाला है, बारह बज चुका है, तो चुका है, रहा है, ये सारे क्या हैं? पुल्लिंग की सूचना दे रहे हैं। आप बारह बज रही है नहीं लिखेंगे, दस बज चुकी है नहीं लिखेंगे। आगे बात समझ में? तो ये देखें, पहाड़, दिन, महीना, ग्रह, समय, जल स्थल जितने भी आते हैं, महासागर, प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, ठीक है ना, ये जितने भी महासागर वगैरह जल स्थल हैं, ये सब किसमें आते हैं? पुल्लिंग की श्रेणी में आते हैं। ठीक है प्यारे बच्चों, चलिए अब तीसरा सिद्धांत जान लेते हैं। पुल्लिंग शब्दों की पहचान के संबंध में एक तीसरा सिद्धांत काम करता है और यह बहुत जरूरी और महत्वपूर्ण सिद्धांत है। इसे हम ऐसे समझते हैं कि जिन शब्दों के अंत में त्र हो, ण हो, न हो, ख हो, ज हो, आर हो, आय हो, ऐसे शब्द प्रायः पुल्लिंग होते हैं। अपवाद होते हैं हर जगह, लेकिन प्रायः क्या होते हैं? पुल्लिंग होते हैं। आप देखें त्र, ठीक है, चित्र, चित्र के अंत में क्या है? त्र है, यह पुल्लिंग है। मित्र पुल्लिंग है। मेरा मित्र या मेरी मित्र? मेरा मित्र, ठीक है। पत्र, पत्र लिखा या पत्र लिखी? पत्र लिखा। देखें कि आप ज्यादातर शब्द जिनके अंत में आप त्र पाएंगे वे शब्द प्रायः क्या होंगे? पुल्लिंग होंगे। ठीक उसी प्रकार न, तन, मन, मेरा मन चंचल है या मेरी मन चंचल है? मेरा मन चंचल है, ठीक है। बदन, सदन, सदन कहते हैं घर को। तो ज्यादातर शब्द जिनके अंत में न हो वह भी प्रायः क्या होते हैं? पुल्लिंग होते हैं। मैं यह बार बार कह रहा हूं कि अपवाद होने की संभावना है, लेकिन इसके बावजूद भी ज्यादातर शब्द, तो बहुत सारा, मान लीजिए सौ शब्द है, सौ शब्द में आप देखें कि अस्सी शब्द या नब्बे शब्द अंत में नौ वाले क्या है? पुल्लिंग है। बहुत कम शब्द ऐसे होंगे जो क्या होंगे? स्त्रीलिंग होंगे। तो समस्या का समाधान हो रहा है कि नहीं हो रहा है? समझ में आ रही है ना चीजें? ठीक उसी प्रकार ण, जिनके अंत में ण हो, प्राण, जागरण, पोषण, व्याकरण, जागरण हो रहा है, प्राण निकल गए, आई बात समझ में? ठीक है। अब देखें व्याकरण पढ़ा या व्याकरण पढ़ी? व्याकरण पढ़ा, लेकिन अगर हो व्याकरण की किताब तो व्याकरण की किताब पढ़ी, क्योंकि किताब क्या है? स्त्रीलिंग है, ठीक है, और वह प्रमुख संज्ञा है, ठीक है। व्याकरण से सूचना भर मिल रही है कि वह व्याकरण की किताब है, तो ध्यान देने वाली छोटी छोटी बातें हैं। ठीक उसी प्रकार ख, सुख दुख मुख, ठीक है, जितने भी ये ख के अंत वाले शब्द होंगे वह भी पुल्लिंग होंगे, लेकिन इसमें कुछ अपवाद भी होगा, जैसे कि राख, ख के राख में भी अंत में क्या है? ख है, है ना, लेकिन क्या वह पुल्लिंग है? राख क्या है? अंत में ख है, लेकिन वह क्या है? स्त्रीलिंग है, ठीक है। उसी प्रकार आर, आर अगर आ रहा है शब्द के अंत में तो वहां पुल्लिंग होने की संभावना बहुत अधिक है, अपवाद को छोड़कर। आचार, विचार, व्यवहार, ठीक है। उसी प्रकार आय, अगर अंत में शब्द के आय आता है तो वहां पुल्लिंग हो सकता है, जैसे न्याय, व्यवसाय, अध्यवसाय इत्यादि जितने भी शब्द हैं जिनके अंत में आय आए। तो इस प्रकार आप देखें कि इस तरह से भी आप पुल्लिंग शब्दों को क्या कर सकते हैं, पहचान सकते हैं, ठीक है। अगला सिद्धांत देख लें, चलिए। अनाज और पेड़ के जो नाम है वह प्रायः पुल्लिंग होंगे, ठीक है। अपवाद यहाँ भी है, जैसे कि मटर, आटा, ठीक है, गेहूं, चावल, ये सब क्या है? अनाज है, ये क्या होंगे? पुल्लिंग होंगे। उसी प्रकार पेड़, पेड़ में इमली का पेड़ जो है और खिरनी का जो पेड़ होता है, इमली और खिरनी का जो पेड़ होता है, इसको छोड़कर के बाकी पेड़ों के नाम भी क्या होते हैं? सभी पेड़ों के नाम क्या होते हैं? प्रायः पुल्लिंग होते हैं। तो अनाज में दाल, दाल क्या है? स्त्रीलिंग है, अपवाद है ये। आई बात समझ में? दाल बन रही है, दाल बन रहा है, बन रही है, तो यह भी अनाज है, लेकिन इसके बावजूद भी यहाँ अपवाद है, यह क्या है? स्त्रीलिंग है। तो मोटे तौर पे दाल को छोड़ करके बाकी अनाज जो हम सामान्य अपने दिनचर्या में इस्तेमाल करते हैं वो प्रायः सभी क्या होते हैं? पुल्लिंग होते हैं। ठीक है प्यारे बच्चों, चलिए में जो अगला सिद्धांत है वह कहता है कि जो रत्न है, रत्नों द्रव, द्रव कहते हैं जो पेय पदार्थ होते हैं जिन्हें हम पीते हैं, धातुओं इत्यादि के नाम प्रायः क्या होते हैं? पुल्लिंग होते हैं, ठीक है। अपवाद हो सकते हैं, जैसे कि हीरा, मोती, सोना, पन्ना, ये सब क्या है? पुल्लिंग है। आपने एक बड़ा मशहूर गाना सुना होगा, अरे पन्ना की तमन्ना है कि हीरा मुझे मिल जाए, सुना है ना? चाहे मेरी जान जाए चाहे मेरा, जाए मतलब। तो आप देख रहे हैं कि ये हीरा, मोती, सोना, पन्ना सब क्या है? पुल्लिंग है। धातुओं में देखेंगे आप तांबा, पीतल, लोहा, ये सब भी क्या है? पुल्लिंग है। द्रव पदार्थ जो हम पीते हैं, पानी, जल, घी, ठीक है, जूस, शरबत, रस, ठीक है ना। रस मीठा है या रस मीठी है? रस मीठा है, लेकिन अपवाद भी है कुछ चीजें, ठीक है। जैसे कि चांदी पुल्लिंग नहीं है, चांदी क्या है? स्त्रीलिंग है। चांदी चमक रहा है कि चांदी चमक रही है? चांदी चमक रही है। तो देखें आप, धातु ये रत्न होते हुए भी चांदी और मणि क्या है? स्त्रीलिंग है। उसी प्रकार शराब, चाय और लस्सी। शराब पी जाती है या शराब पिया जाता है? ठीक है, तो शराब हो गया, चाय हो गया, लस्सी, ये सब क्या है? स्त्रीलिंग है। आई बात समझ में? तो द्रव पदार्थ होते हुए भी ये अपवाद है। तो हमेशा ध्यान रखें, शराब का इस्तेमाल, चाय का इस्तेमाल और लस्सी का इस्तेमाल। मेरे कहने का मतलब है कि इसका इस्तेमाल आप स्त्रीलिंग शब्दों के लिए करें, आप कुछ और इस्तेमाल ना समझें, ठीक है। शराब स्वास्थ्य के लिए बहुत हानिकारक है, नहीं पीना चाहिए। महात्मा गांधी चाहते थे कि इस पूरे देश से क्या हो, शराबबंदी हो जाए और नशा, लोग नशा ना करें, क्योंकि शराब पीने से एक तो आप अपना स्वास्थ्य खराब करते हैं और दूसरा सामाजिक समस्याओं को भी, बहुत सारी समस्याओं को भी आप क्या करते हैं, जन्म देते हैं। तो शराब ना पिए तो ज्यादा अच्छा, ठीक है। आई बात समझ में? आगे बढ़े, यहाँ देखें कि ऐसे शब्द जिनके अंत में अक्सर आस आता है, ठीक है, ऐसे शब्द भी क्या होते हैं? पुल्लिंग होते हैं। जैसे कि खटास, परिहास, विलास, मिठास, अट्ठाहास। तो जहां जहां आस आएगा आप समझ जाइएगा कि यह शब्द क्या है, प्रायः पुल्लिंग होगा। इसके अलावा भी कुछ ऐसे शब्द हैं जिनका प्रयोग हमेशा पुल्लिंग में होता है, जैसे पक्षी, तोता, कौआ, कछुआ, ठीक है, चिता, ये शब्द क्या है, पुल्लिंग में प्रयोग किए जाते हैं। तो मोटे तौर पे यही वो सिद्धांत हैं जिन सिद्धांतों को समझकर आप ये तय कर पाने में आपको यह सहूलियत होगी कि ये शब्द पुल्लिंग है या क्या है, स्त्रीलिंग है, और आप सही वाक्य बना सकेंगे और सही से बोल सकेंगे। आई बात समझ में? तो ये तो हो गई पुल्लिंग की बात। अब हम जान लेते हैं कि कैसे हम स्त्रीलिंग शब्दों को पहचानेंगे, ठीक है। स्त्रीलिंग शब्दों को पहचानने की दिशा में जो पहला सिद्धांत काम करता है वह होता है ईकारांत। ठीक है, जिन शब्दों के अंत में ई आता हो, ई ध्वनि आती है, ठीक है, ऐसे शब्द प्रायः क्या होते हैं, स्त्रीलिंग होते हैं, ठीक है। जैसे रोटी, घोड़ी, काली, नाली, स्त्री, स्त्री के अंत में भी क्या है? ईकारांत है। ये शब्द क्या है? स्त्रीलिंग है। वर्दी, नारी, आप देख रहे हैं कि अंत में क्या है? नारी लिखें या वर्दी लिखें या जो भी शब्द मैंने बोला, घोड़ी, ठीक है, काली, अंत में क्या आ रहा है? ई। ये शब्द क्या होंगे? स्त्रीलिंग होंगे। लेकिन इसके अलावा कुछ अपवाद भी हैं, जैसे कि घी। अभी मैंने आपको कहा था कि द्रव पदार्थ में आ गया ना घी, पानी, ये क्या है? पुल्लिंग है। मोती, ये सब क्या है? पुल्लिंग है, ठीक है। इसके अलावा एक और शब्द हमारी दिनचर्या में बहुत प्रयोग में आता है, दही। दही स्त्रीलिंग है कि पुल्लिंग है? पुल्लिंग है, ईकारांत है, लेकिन लेकिन यह अपवाद है। दही खट्टा है कि दही खट्टी है? दही खट्टा है, खट्टी है नहीं, दही खट्टा है, क्योंकि दही अपवाद है, दही क्या है? पुल्लिंग है। आई बात समझ में? ठीक है। स्त्रीलिंग शब्दों की पहचान की दिशा में दूसरा जो बड़ा जरूरी सिद्धांत है वह कहता है कि जिन शब्दों के अंत में ख हो, आई हो, हट हो, वट हो, ता हो, ये शब्द प्रायः क्या होते हैं? स्त्रीलिंग होते हैं। अब आपको ध्यान में आ रहा होगा कि थोड़ी देर पहले मैंने बताया था कि ऐसे शब्द जिनके अंत में ख हो पुल्लिंग भी होते हैं, होते हैं ना, जैसे मुख, सुख, दुख। लेकिन शब्दों का एक बड़ा वर्ग ऐसा भी है जिनके अंत में ख होता है और वो स्त्रीलिंग भी होते हैं, जैसे कि राख, भीख, सीख, ठीक है। सीख मिली या सीख मिला? सीख मिली, ठीक है ना। भीख मिला या भीख मिली? भीख मिली। वैसे ही जिन शब्दों के अंत में आई हो, भलाई, बुराई, ऊंचाई, सच्चाई, गहराई, ठीक है ना। कहते ना सच्चाई की चोट बड़ी गहरी होती है, ये नहीं कहते सच्चाई की चोट गहरा होता है, बिल्कुल गलत वाक्य है, ठीक है, ठीक है ना। या बुराई बुरी बात है, कहते हैं ना। शब्दों के अंत में हट और वट है, जैसे कि मुस्कुराहट, ठीक है, वट अगर है तो बनावट, आहत, ठीक है। तो हट और वट अगर आता है, ठीक है ना, तो उन्हें हम स्त्रीलिंग शब्द प्रायः मान लेते हैं या वो प्रायः होते हैं। उसी प्रकार अगर ता है अंत में, सुंदरता, ठीक है, सुंदरता देखने की चीज है, ठीक है। स्वतंत्रता, स्वतंत्रता मिली या स्वतंत्रता मिला? स्वतंत्रता मिली। तो देख रहे हैं आप अंत में ता है तो ये शब्द क्या है? स्त्रीलिंग है। मधुरता, पराधीनता, कटुता, ऐसे बहुत से शब्द जिनके अंत में ता है वे शब्द भी प्रायः क्या होते हैं? स्त्रीलिंग होते हैं। ठीक है प्यारे बच्चों, तो समझ रहे हैं ना धीरे धीरे, किसी तरह की दुविधा तो नहीं हो रही आपको? ठीक है। तिथियों और नदियों के नाम प्रायः स्त्रीलिंग होते हैं, ठीक है। कोई भी तिथि आप उठाइए, एकादशी, द्वादशी, पंचमी, द्वितीया, तृतीया, षष्ठी, जो भी तिथियों के नाम होंगे हिंदी पांचांग के अनुसार वो सब क्या है? स्त्रीलिंग है। ठीक उसी प्रकार नदियों के नाम क्या है? स्त्रीलिंग होते हैं। ठीक है, गंगा, यमुना, रावी, ब्यास। ठीक है, व्यास नदी बह रहा है कि व्यास नदी बह रही है? व्यास नदी बह रही है। ठीक है, ये बहने से एक वाकया याद आया मुझे। एक बार स्कूल के दिनों में मास्टर जी ने एक बच्चे को खड़ा किया और मास्टर जी की क्लास थी लिंग निर्णय की क्लास। तो मास्टर जी ने बच्चे से कहा कि बच्चे बताओ, हवा स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है, और वाक्य में इसका प्रयोग करें आप। ठीक है, एक बच्चा खड़ा हुआ और कहा, गुरुजी हवा बहता है। कहा अच्छा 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 ठीक है। दूसरे को बताओ जी हवा बहती है। अच्छा, फिर तीसरे को उठाया, तो तीसरे को उठाया तो बच्चे को लगा कि लगता है दोनों का उत्तर क्या है, गलत है। तो उसने खूब कल्पना की, खूब सोचा विचारा और महसूस किया, और महसूस करके बोला, गुरुजी ना हवा बहता है ना हवा बहती है, हवा बह। आई बात समझ में? बोला कि हवा बह रही है तो इसको हम कैसे मापें, तो लगातार बह रही है ना, तो ये बह। आई बात समझ में? तो वैसे ही व्यास नदी बहती है कि व्यास नदी बहता है? आप में से कोई ऐसा तो नहीं है जो कहने वाला व्यास नदी बह? ठीक है, तो नदियों के नाम भी प्रायः क्या होते हैं? स्त्रीलिंग। ठीक है प्यारे बच्चों, आकारांत तत्सम शब्द जो होते हैं वो स्त्रीलिंग होते हैं। तत्सम शब्द समझते हैं ना किसे कहते हैं? संस्कृत के वे शब्द जो मूल रूप से हूबहू हिंदी में प्रयोग किए जाते हैं। आकारांत जैसे कि आस्था, ठीक है, श्रद्धा, लघुता, लता। अब आपके दिमाग में आ एक बात आ रही होगी कि सर ने अभी अभी बताया तो जो आकारांत शब्द होते हैं वो क्या होते हैं? पुल्लिंग होते हैं, जैसे कि घड़ा, घोड़ा। यहाँ बात हो रही है आकारांत तत्सम शब्दों की, ध्यान रखिएगा हमेशा। जब तत्सम शब्द आए आकारांत तो वो प्रायः क्या होंगे? स्त्रीलिंग होते हैं। ठीक है प्यारे बच्चों, तो में अरबी, फारसी और उर्दू भाषा के शब्द जिनके अंत में त हो वो क्या होते हैं? स्त्रीलिंग होते हैं। जैसे मोहब्बत, तो मोहब्बत की नहीं जाती, मोहब्बत हो जाती है, है ना। तो अंत में क्या है? तो है, है ना। ठीक है, क्या कहा मैंने? उर्दू, फारसी, अरबी भाषा के शब्द जिनके अंत में तो हो वो क्या होते हैं? स्त्रीलिंग होते हैं। जैसे मोहब्बत, इबादत। इबादत किसे कहते हैं बच्चों? प्रार्थना, इबादत की जाती है। ठीक है, हिफाजत, जुर्रत, नसीहत, ठीक, बगावत, कयामत। कयामत आएगा कि कयामत आएगी?
कयामत आएगी। तो ये उर्दू, फारसी और अरबी भाषा के ऐसे शब्द जिनके अंत में त हो, वे शब्द भी क्या होते हैं? स्त्रीलिंग हो जाते हैं। ठीक है बच्चे। और अंत में अंग्रेजी भाषा के कुछ शब्द, ठीक है, जो सुविधानुसार स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दोनों में प्रयोग किए जाते हैं, उन्हें भी हम जान लें। ठीक है, यहाँ मैंने अंग्रेजी भाषा के कुछ शब्द लिखे हैं जिनका इस्तेमाल हम आए दिन रोजमर्रा की अपनी जिंदगी में करते हैं, लेकिन वे कुछ शब्द स्त्रीलिंग में प्रयोग किए जाते हैं और कुछ शब्द पुल्लिंग में प्रयोग किए जाते हैं। जैसे कि रेडियो, रेडियो बज रहा है या रेडियो बज रही है? बज रहा है, रेडियो पुल्लिंग है। Button, telephone, station, pen, pen गिरी या पेन गिरा? पेन गिरा। ठीक उसी प्रकार अंग्रेजी भाषा के कुछ शब्द हैं हमारी जिंदगी में जिनका इस्तेमाल हम स्त्रीलिंग में करते हैं, जैसे कि कार, ठीक है, फिल्म, फिल्म देखी या फिल्म देखा? देखी। फिल्म देखी। बस, बस आ रही है या बस आ रहा है? आ रही है। यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी खुला है या यूनिवर्सिटी खुली है? खुली है। खुली है, यूनिवर्सिटी स्त्रीलिंग है। लेकिन कमाल की बात देखिए, यूनिवर्सिटी के लिए हिंदी में शब्द क्या है? विश्वविद्यालय। विश्वविद्यालय आप लिखते हैं तो अंत में क्या आता है? औकारांत आता है ना, विश्वविद्यालय आता है ना, वो क्या होगा? पुल्लिंग होगा। और यूनिवर्सिटी क्या होगी? स्त्रीलिंग होगी। विश्वविद्यालय खुला है और यूनिवर्सिटी खुली है। आई बात समझ में? पेंट, मशीन, मशीन चल रहा है या मशीन चल रही है? है तो आकारांत इसमें भी, लेकिन यह अंग्रेजी भाषा का शब्द है तो यह स्त्रीलिंग में प्रयोग किया जाता है। ठीक है प्यारे बच्चे, इसके अलावा कुछ ऐसे शब्द होते हैं जिन्हें हम उभयलिंगी कहते हैं। उभयलिंगी से मतलब है जिनका प्रयोग हम स्त्रीलिंग में भी कर लेते हैं और पुल्लिंग में भी कर लेते हैं और गलत नहीं माना जाता है। ठीक है, इन्हें हम क्या कहते हैं? उभयलिंगी शब्द कहते हैं। जैसे तार, तार आया या तार आई, दोनों सही है। ठीक है, उसी प्रकार रामायण, ठीक है, रामायण लिखी गई या रामायण लिखा गया, दोनों ही वाक्य सही है। ठीक है, उसी प्रकार कलम, कलम भी दोनों में प्रयोग कर दिया जाता है, मेरी कलम या मेरा कलम। तो कभी कभी आप मेरी कलम कहें तो भी सही है और मेरा कलम कहें तो भी सही है। अब आप किसी मित्र से मिलिएगा और कहिएगा ये मेरा कलम है, बोलेगा अच्छा। फिर बोलेगा कि ये मेरी कलम है, फिर वो चुप हो जाएगा। फिर आप उससे पूछिएगा कि बताओ मैंने सही बोला या गलत, ये मेरा कलम है या मेरी कलम है? तो कहेगा कि कोई एक बोलेगा मेरा कलम कहेगा या मेरी कलम कहेगा। तो जब वो कहेगा कि मेरा कलम तो कहेगा कि नहीं तो मेरी कलम है। फिर बोलेगा कि नहीं तो चलो मेरी कलम, तो कहेगा नहीं ये मेरी नहीं ये मेरा कलम है। तब उसको कहिएगा कि ऐसा है कि कलम को हम दोनों लिंगों में प्रयोग कर सकते हैं। ठीक है प्यारे बच्चे, तो ये थे लिंग निर्णय से संबंधित कुछ मूलभूत सिद्धांत, और मुझे भरोसा है कि अगर इन सिद्धांतों को आप ध्यान से देखें, समझें और एक दो बार पढ़ने की कोशिश करें तो स्त्रीलिंग पुल्लिंग संबंधी बहुत सी गड़बड़ी जो आपसे होती है, जो गलतियां आप करते हैं, वो करने से आप क्या कर सकते हैं, बच सकते हैं। तुमसे रोशन ये फिजा सारा है, है ना। चलिए बंद कर दीजिए।